नमस्कार, आप सभी का स्वागत है द स्टडी चैनल पे। आज हम आपसे कुछ बात करने के लिए आए हैं। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि UPPSC का विज्ञापन आ चुका है और इसी संदर्भ में हम आपसे बात करेंगे। आज का जो विज्ञापन है वो बहुत डिटेल विज्ञापन नहीं है, ये आपको कल मिल जाएगा, लेकिन आज जो है हम कुछ मुख्य मुख्य बातें जो है आपसे करने आए हैं और उन मुख्य बातों पे ही हम आपसे अगले 15-20 मिनट में चर्चा करेंगे कि क्या-क्या ज़रूरी बिंदु हैं जिनको आपको समझना है और आगे की आपकी तैयारी कैसी होगी उसे देखना है। और आज के इस वीडियो के बाद जो है हम आपको जो कल डिटेल विज्ञापन आने वाला आने वाला है उसका भी वीडियो देंगे। तो आइए हम शुरू करते हैं अपने इस कार्यक्रम को। तो सबसे पहले देखिए कि जो परीक्षा का विज्ञापन है, विस्तृत विज्ञापन, यहाँ सीधे मेंशन है कि वो आपको तीन तीन दो हज़ार तेईस को दिया जाएगा और वो आपको आयोग की वेबसाइट पे मिल जाएगा। और जो सबसे मुख्य चीज़ है इसमें वो मैं आपको बताऊं कि सबसे ज़्यादा चर्चा जो जिस बात की है इस विज्ञापन में वो है पदों की संख्या। तो जो पदों की संख्या है वो टोटल कुल 173 पद हैं इसमें। तो हमें घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, 173 पद हैं, लेकिन निश्चित तौर पर जो है ये पदों की संख्या वो बढ़ने वाली है। जैसा कि हम जान रहे हैं कि नहीं, पिछले बार के विज्ञापन में भी लगभग हम देख रहे थे कि 200 के लगभग ही पद आए थे, लेकिन धीरे धीरे बढ़ते बढ़ते वो पद जो है लगभग तीन सौ तिरासी के आसपास हो गए। और सबसे बड़ी बात क्या है कि हमें इन पदों में जो है केवल एक पद ही चाहिए, हम 173 पे तो ज्वाइन करने वाले नहीं हैं, इसलिए हमें उसकी चिंता नहीं करनी है। हमें असली चिंता जिस बात की करनी है वो हमें अपनी तैयारी और पढ़ाई की करनी है। तो पद के बाद अगर हम बात करें तो दूसरी चीज़ है शैक्षिक अर्हता। तो जो शैक्षिक अर्हता है, सभी जानते हैं कि UPPCS का FORM भरने के लिए जो हमारी योग्यता है वो स्नातक होती है। कोई भी व्यक्ति जो किसी भी स्ट्रीम से स्नातक है वो इस FORM को भर सकता है और वो परीक्षा में सम्मिलित हो सकता है। इसके बाद जो एक मुख्य चीज़ है वो है आयु सीमा। तो बहुत सारे बच्चे जो हैं वो कम आयु में भी इस परीक्षा में बैठ जाते हैं, वो अपनी एज को छुपा ले जाते हैं, लेकिन जो इसमें ऑफिशियल एज है वो है 21 साल न्यूनतम है, और जो आपकी मैक्सिमम एज है वो 40 साल है। ये एक तो मोटे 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 तौर पे एज की बात हो गई, लेकिन कुछ और भी शर्त और कंडीशन है जिसमें आप जो है इस परीक्षा में जो है आयु में छूट प्राप्त कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए आप किसी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, या फिर हो सकता है आप दिव्यांगजन हों, या हो सकता है कि आप किसी सरकारी संस्थान से जुड़े हुए हैं, वैसी कंडीशन में आपको डिटेल जो FORM आएगा और डिटेल एप्लीकेशन आएगा उसमें आपकी आयु सीमा के बारे में जो छूट होगी उसके बारे में विस्तृत विवरण मिल जाएगा। और दूसरी एक प्रमुख बात जो मैं आपसे कहूँ तो उसको आप समझ लीजिए कि एक बहुत दिनों से बात चल रही है OTR के बारे में। OTR क्या है?
टी आर ये है वन टाइम रजिस्ट्रेशन। जैसा कि आप देख चुके हैं कि UPSC ने भी इस व्यवस्था को लागू कर दिया है और इस बार जो है हमारे यहाँ लोक सेवा आयोग में भी ये व्यवस्था लागू हो गई है। तो ओटीआर में आपको करना क्या है कि जो आप पहले FORM में अपना विवरण भरते थे, उसमें क्या है कि वो सारा डिटेल अब आप अपडेट कर देंगे, एक बार अपडेट करेंगे और आयोग जो है आपके सारे विवरण को सुरक्षित करेगा। क्या कर लेगा? सुरक्षित कर लेगा। और फिर जब भी आप भविष्य में कोई भी FORM आयोग से भरेंगे, उसमें आपको आपके विवरण भरने की ज़रूरत नहीं होगी। क्या होगा? विवरण भरने की ज़रूरत नहीं होगी। और जो ओटीआर नंबर, ये जो ओटीआर नंबर होगा, ये जनरेट होगा। इसको जनरेट होने में भी दो तीन दिन का समय लग रहा है, तो इसमें घबराना नहीं है। जैसे आप अपना सारा डिटेल्स दे देंगे और ओटीआर सबमिट कर देंगे तो दो से तीन दिन में जो है ये आपका नंबर जो है, जो कुछ भी आपको मिलेगा एक्स वाई जेड, वो आपको मिल जाएगा। और इसी नंबर के आधार पर आप आगे के सभी FORM को जो है अप्लाई कर पाएंगे और फिर आपको कोई डिटेल देने की ज़रूरत आयोग को नहीं होगी। हाँ, एक और ज़रूरी चीज़ है इस ओटीआर में जो मैं आपको बता दूं कि यह ओटीआर जो है कभी भी जो है अपडेट किया जा सकता है। क्या होगा? अपडेट किया जा सकता है। तो इसमें बिल्कुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं। जैसे मान लीजिए ईडब्ल्यूएस के छात्र हैं, उनका ईडब्ल्यूएस का जो सर्टिफिकेट है वो एक साल बाद काम नहीं करता है, तो उनका जो नया अपडेट सर्टिफिकेट आ रहा है उसको वो उस पर अपडेट कर सकते हैं। आपकी कोई शैक्षणिक योग्यता हो, जैसे आप ग्रेजुएट हों और हो सकता है फिर आप परास्नातक कर लें और परास्नातक करने के बाद जो है आप जो पीजी की डिग्री अपडेट करना चाहते हो तो ये सारी चीज़ें हो जाएंगी। या फिर आपने पीएचडी कर लिया हो तो वो भी सारा डिटेल जो है यहाँ पे आपका अपडेट हो जाएगा। या इस तरह का कोई भी डिप्लोमा डिग्री कोर्स जो आपके पास है वो सारी चीज़ें आपकी अपडेट हो जाएंगी। तो मैं पहली एडवाइस जो आपको यही दूंगा कि आप सबसे पहला काम अपना ओटीआर रजिस्ट्रेशन कर लीजिए, क्योंकि इसमें समय लगेगा और काफ़ी लंबा चौड़ा FORM है ओटीआर का, तो इसको कर लीजिए। और जब ये हो जाएगा तो आपके लिए FORM भरना बेहद ईजी हो जाएगा। जैसे ही आप अपना ओटीआर नंबर डालेंगे, सारी चीज़ें, सारा विवरण जो है आपका व्यक्तिगत विवरण वो अपडेट हो जाएगा। तो ये चीज़ें हो गई। अब जो है हमें ये देखना है कि जो आवेदन की प्रारंभिक तिथि है, इस पर भी थोड़ी सी बात कर लें। ये तीन तारीख से स्टार्ट हो रहा है और जो अंतिम तिथि है वो तीन अप्रैल है। तो एक सलाह मैं आपको ये देना चाहूँगा कि जल्दी से जल्दी आप FORM को अप्लाई कर लें, क्योंकि कई बार क्या होता है कि हम FORM को सोचते हैं कि नहीं हमारे पास टाइम है, हम बाद में भर लेंगे, और साइट रस होने लगती है। और उस कंडीशन में क्या होता है कि कई बार आयोग ने डेट को बढ़ाया भी है। तो आप उस तरह की किसी भी समस्या से बचने के लिए जो है अपने FORM को पहले अप्लाई कर लीजिए, ताकि आप इन सारी झंझटों से मुक्त हो जाएं, ताकि बाद में जो है आपको ये समस्याएं न झेलनी पड़े। कई बार क्या होता है कि हमारे फ़ोटो अपडेट नहीं होते हैं या फिर बहुत सारी इन्फॉर्मेशन अपडेट नहीं होती है, तो आयोग जो है हमारे FORM को निरस्त कर देता है। एक बार तो मौका देते हैं आपको, एक लिस्ट निकाल देंगे जिसमें आपको साइन और फ़ोटो की डिटेल मिलती है कि नहीं आप उसको अपडेट करिए। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो बाद में आपके FORM जो हैं वो कैंसिल कर दिए जाते हैं। तो इस तरह की किसी भी बुरी स्थिति से बचने के लिए आप जो है समय से जो है अपना आवेदन पत्र भर दें। और इसके बाद जो है अगला जो वीडियो हमारा आएगा उसमें हम आपको डिटेल, जैसे बहुत सारे चेंजेस हुए इस बार, हम सभी जानते हैं कि नहीं जीएस में पेपर फोर के बाद पेपर फाइव और पेपर सिक्स जुड़ चुका है। अभी तक जो था वो ऑप्शनल था, ये दोनों पेपर जो होते थे वो ऑप्शनल के होते थे, पेपर वन पेपर टू करके किसी भी ऑप्शनल सब्जेक्ट के। अब जब से वो हट चुका है तो सारे बच्चों को, नए बच्चों को इंतज़ार है कि जो जीएस का पेपर फिफ्थ और जीएस का पेपर सिक्स होने वाला है उसमें क्या-क्या होने वाला है। तो ये सब कुछ जो शंका समाधान है, आप देख रहे होंगे कि बहुत सारे यूट्यूब चैनल पे या इस तरह की साइटों पे कुछ फर्जी चीज़ों को लेके आपको दिखाया जा रहा है कि नहीं ये जुड़ गया है वो जुड़ गया है। तो सबसे बेहतर ये होगा कि आप आयोग द्वारा जारी किए गए डिटेल को ही विश्वास में लें, तो उसी को हमें मानना है। कौन क्या कह रहा है इस पर बहुत ध्यान नहीं देना है। हमें ध्यान देना है क्या कि जो सरकारी चीज़ें आ रही हैं, आयोग की तरफ से आ रही हैं, तो वो सारी चीज़ें हमें देखनी है कि और क्या जुड़ रहा है। तो ऐसा सुनने में तो यही आ रहा है कि नहीं उत्तर प्रदेश से संबंधित मुख्य परीक्षा में पेपर होगा, तो हम एक दिन का और इंतज़ार कर लेते हैं और जब आ जाता है तो जितना भी उसमें आपको होगा वो डिटेल चीज़ें आपको मिल जाएंगी, ताकि आपका जीएस का जो पेपर है वो दोनों भी कवर हो जाए यहाँ। तो फिलहाल मुझे लगता है कि ये सारी चीज़ें जो आज की हैं वो कवर हो गई हैं, और जैसे ही कल विज्ञापन आता है हम जल्दी से जल्दी कोशिश करते हैं कि सारी डिटेल जो है आपके साथ हम शेयर करेंगे और उसके प्रोज कॉन्स क्या होंगे और क्या-क्या चीज़ें आप कर सकते हैं वो हमारे प्लेटफॉर्म से आपको निश्चित तौर पे दी जाएंगी और बेहद ही विश्वसनीय होंगी। और अभी के लिए धन्यवाद।